Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS EDUCATIONS. आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं ignou का BEGC 134 रीडिंग द नोवेल, जो नए जो बैचलर डिग्री कोर्सेज हैं, न्यू पैटर्न CBCS कोर्सेज हैं, उनमें ये कोर्स है। तो किस प्रकार के इसके क्वेश्चंस आपके आएंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इसके किस टाइप के आते थे। और वैसे तो ये नया कोर्स है, लेकिन इसके ignou में पहले सेम टाइटल का अदर कोर्स भी था। तो एग्जैक्ट डिटेल्स आपको कवर करूंगा मैं, ताकि कोई भी आपको डाउट ना रहे। वीडियो हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूं, जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो अपडेट्स हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुंच सके। तो देखो, मैं आपको इसके क्वेश्चंस पेपर दिखाता हूँ। रीडिंग द नोवेल जो सेम टाइटल का है, ये पहले ओल्ड जो बैचलर डिग्री पैटर्न कोर्सेज थे उसका BEG 108 कोर्स था और नए कोर्स में इसका नाम अभी BEGC 134 रखा गया है। रीडिंग द नोवेल सेम है, तो सेम पैटर्न के इसमें क्वेश्चंस आपके आएंगे, सेम पैटर्न्स के आपके सेम क्वेश्चंस भी रिपीट हो सकते हैं। और प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको कहाँ मिलेंगे सब डिटेल्स आपको बताऊंगा। तो रीडिंग द नोवेल इसका 100 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, 3 घंटे समय होगा। आपको टोटल क्वेश्चंस जो दिए होंगे उसमें से 5 करने होंगे और हर एक क्वेश्चन 20 नंबर का होगा। डिटेल्स आपके सामने कवर कर रहा हूँ। पहला एक राइट शॉर्ट नोट्स ऑन आजकल आ रहा है, उसमें 4 दिए जिसमें से 2 पे आपको लिखना है, 10-10 नंबर के हैं। और उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, comment on the significance of the death of Mme Defarge in a tale of two cities. तो इस तरह से एग्जैक्टली क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। Discuss the narrative techniques in Things Fall Apart, question number 3 है। Examine the theme of social change in Sunlight on a Broken Column. Discuss Paraja as a translated novel. तो आपके जो नॉवेल्स हैं उसका एग्जैक्ट सभी नॉवल आपको पढ़नी है थोड़ी थोड़ी। तो मैं जो क्वेश्चन पेपर आपको दिखा रहा हूँ ये रीडिंग द नोवेल यानी कि आपका BEGC 134 सेम सिलेबस का है और ignou में पहले एग्जामिनेशन इसके अदर कोर्स कोड टाइटल के तहत कंडक्ट किए जा चुके हैं। आपके 8 क्वेश्चन आएंगे जिनमें से आपको 5 करने हैं। क्वेश्चंस आपके सामने हैं, और भी पेपर दिखाता हूं आपको। ये पहला क्वेश्चन पेपर था, बहुत से क्वेश्चन पेपर इसके हैं। तो क्वेश्चन पेपर मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। इसके अलावा आपको कैसे तैयारी करनी है, जो क्वेश्चन पेपर मैं शेयर कर रहा हूँ इसमें से जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं उनको बहुत अच्छे से पढ़ लें, बाकी जो पूछे गए हैं उनको थोड़ा थोड़ा पढ़ लें। जैसे कि पराजा नोवेल वाला क्वेश्चन अभी जस्ट रिपीट हुआ है, पिछले क्वेश्चन पेपर में भी रिपीट हुआ था और इसमें भी हुआ है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन पेपर में आपको सब दिखा दिखा रहा हूँ और ये सब क्वेश्चन पेपर में से आपको जो रिपीट हो रहे हैं, जनरली बार बार पूछे जा रहे हैं, उनको अच्छे से पढ़ लेना ताकि आपको आप इजीली अच्छे मार्क्स स्कोर कर सके और कोई डाउट ना रहे। तो एग्जामिनेशन का पैटर्न आपका क्लियर है। समय 3 घंटे, 100 मार्क्स का क्वेश्चन, 20-20 नंबर के आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो इस तरह से जो फर्स्ट पेपर में हो रहा था repeat, a Things Fall Apart, same novel का इसमें भी आया है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस जनरली रिपीट होते हैं। मैं कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन पेपर टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, तो आप वहां से जो रिपीट हो रहे हैं उनको पढ़ सकते हैं। तो ये था आपका BEGC 134 IGNOU का क्या पैटर्न में एग्जाम आएगा, exact clarification reading the novel.